कहानी की शुरुआत में हम हाना नाम की एक लड़की को देखते हैं जो मेरी गर्लफ्रेंड की तरह बहुत ही मोटी थी। हाना अपने क्रश के फोटो लेकर एक तांत्रिक के पास जाता है जादू टोना करने के लिए, ताकि कोई उसे भी बाबू सोना कहने लगे। तांत्रिक उसे एक मंत्र लिख कर देते हुए कहते हैं कि कोई ना कोई तुम्हारे खूबसूरती के जाल में जरूर फंस जाएगी। इसके लिए हाना उस तांत्रिक को शुक्रिया कहना चाहती थी, लेकिन ऐसा करते हुए वह तांत्रिक के टेबल पर गिर जाती है और तांत्रिक की भगवान की मूर्ति टूट जाती है। कुछ दिन बाद अब हम हाना को देखते हैं जिसे रॉन्ग नंबर पर एक बॉयफ्रेंड मिल गया था जो डेली रात को उससे रोमांटिक बातें किया करता था, लेकिन वो आदमी शादीशुदा था। अब हमें पता चलता है हाना एक बैकग्राउंड सिंगर थी और उसकी आवाज़ की चहेमी बनी हुई थी। दरअसल दुनिया जिस आवाज़ की दीवानी थी वो और कोई नहीं बल्कि हाना थी। हालांकि उसकी मोटा शरीर की वजह से उससे कोई भी प्यार नहीं करता, लेकिन उसकी आवाज़ में कुछ ना कुछ अलग ही जाद होती और यह सब करने वाला और कोई नहीं बल्कि सेम नाम का एक आदमी है जिससे हाना मन ही मन प्यार करती थी। परफॉर्मेंस के बाद सेम हाना के गले मिलता है जिससे हाना बहुत ही खुश होती है। अब हम फिर से हाना को देखते हैं जो कि जल्दी पतली होने के लिए एक दिन में ढेर सारी गोली खा लेती है, जिससे वो पतली तो होती नहीं बल्कि बीमार पड़ जाती है और इसलिए उसे अस्पताल ले जाना पड़ता है। फिर एक दिन हाना को एक स्टोर के बाहर बहुत ही प्यारी ड्रेस दिखाई देती है, लेकिन वो अपने मोटा शरीर की वजह से उसे पहन नहीं सकती, इसलिए वो उदास होकर वहाँ से चली जाती जाती है। अब हाना अपने दोस्त को लेकर एक टैटू आर्टिस्ट के पास जाता है और दोनों एक जैसी टैटू बनाते हैं। अगले दिन सेम हाना को उसके बर्थडे पार्टी पर इनवाइट करता है। जब हाना उसकी बर्थडे पार्टी पर जाती है तो वहां पर एमी भी सेम ड्रेस पहन कर आता है, जिसे देख हाना शर्मिंदा होकर वहां से चली जाती है। थोड़ी देर बाद एमी सेम से पूछता है, तुमने हाना को मेरी जैसी ड्रेस क्यों दी, कहीं तुम उसे प्यार तो नहीं करते? जिस पर सेम बताता है, मैं और हाना से प्यार वो तो मेरे पैर की धूल की बराबर भी नहीं, मैं तो बस उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। हाना टॉयलेट के अंदर बैठकर उनकी सारी बातें सुन लेती है और खुद खुद कर रोने लगती है। सेम टॉयलेट से जाने के बाद हाना भी वहां से निकल जाती है। घर जाते वक्त हाना बहुत दुखी थी और घर में पहुंचकर वो गैस को खुला छोड़कर खुद की जान लेने का सोचती है, लेकिन तभी उसकी रॉन्ग नंबर वाला बॉयफ्रेंड का फ़ोन आ जाता है, जिसके बाद हाना मरने की प्लेन को कैंसिल करके नेक्स्ट डे एक डॉक्टर के पास मिलने के लिए जाती है और यह वही डॉक्टर है जो हाना को रॉन्ग नंबर पर कॉल किया करती थी। हाना डॉक्टर से कहती है, मुझे प्लास्टिक सर्जरी करवाकर सुंदर बनना है, जिस पर डॉक्टर बताती है, मैं तुम्हारे प्लास्टिक सर्जरी नहीं करवा सकती क्योंकि तुम हाथ से ज़्यादा मोटी और बदसूरत हो। हाना डॉक्टर से कहती है, अगर तुमने मेरी सर्जरी नहीं की तो मैं तुम्हारी बीवी को सब कुछ बता दूंगी, जिसके बाद डॉक्टर उसकी सर्जरी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। अगले दिन सर्जरी शुरू किया जाता है जो कि कई घंटे तक चलता है। अब हम कुछ महीनों के बाद हाना को देखते हैं जो अब काफ़ी का पतली हो चुकी थी। अब आखिरकार वो घर ही आ जाती है जहां डॉक्टर उसके चेहरे की पट्टी खोलने वाली थी। हालांकि इस नए रूप को देखकर सभी डॉक्टर दंग रह जाते हैं। हाला अब बहुत ही खूबसूरत हो चुकी थी।
उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। वो खुशी के मारे डॉक्टर को पकड़कर रोने लगती है। फिर जब वो अस्पताल से जाने लगती है तब वो उसी ड्रेस को देखते हैं जिसे वो पहनना चाहती थी। वो तुरंत जाकर उस ड्रेस को खरीद लेता है और उसे पहनकर पूरा शहर घूमने लगती है। फिर घूमते घूमते वो एक मॉल में चली जाती है जहां पर वो सेम को देखकर छुप जाती है। तभी एक डिलीवरी बॉय हाना की खूबसूरती को देख अपना एक्सीडेंट करवा लेता है। इसके बाद हाना सेम की पीछा करते हुए एक करके शोरूम में पहुंच जाती है, जहां पर शोरूम का मैंने हाना को देख उससे पूछने लगता है, आपको कौन सी कर लेनी है? जिस पर हाना ऐसे ही कहता है, क्या पाँच सौ रुपये में कोई कर मिलेगा? शोरूम का मैनेजर हाना को पहली नज़र में ही अपना दिल दे बैठा था, इसलिए वह पाँच सौ में उसे एक कार दे देता है और उसे कहता है, आप बहुत खूबसूरत हो। जिसे सुनकर हाना बहुत खुश होती है, क्योंकि जिंदगी में पहली बार किसी ने उसे खूबसूरत कहा था।